हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपना सफलता का राज सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं। बिल्कुल आप सही देख रहे हैं, बच्चे में है दम। आप पूछेंगे सर ये क्या है बच्चे में है दम? दोस्त आज हम ये बताना चाहते हैं कि आप लोगों में कितना दम है, आप लोगों में कितनी कैपेबिलिटीज़ है। आप बोलेंगे सर हम में तो है, तो फिर बताने की क्या ज़रूरत है। दोस्त आगे आप सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हम क्या-क्या बताना चाहते हैं आपको। सब लोग बोलते हैं कि जैसे आप बहुत सारे कोचिंग वाले का नाम सुनेंगे, ये फलना कोचिंग है, ये चिलना कोचिंग है, ये फलना टीचर हैं, ये चिलना टीचर हैं, टीचर बहुत अच्छे हैं सर, ये बहुत मार्वेलस हैं, कोचिंग बहुत लाजवाब है। बहुत बढ़िया बात है, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं। अब एक छोटा सा क्वेश्चन है मेरा, मान लेते हैं कि फलना सर बहुत अच्छे हैं, हम सारा उदाहरण खुद पे देंगे आपको दोस्त, अगर किसी का नाम लेंगे तो उनको तकलीफ हो जाएगी, हम सारा उदाहरण खुद पे देंगे आपको, ठीक है। अगर मान लेते हैं कि हम बहुत अच्छे टीचर हैं, बहुत अच्छे शिक्षक हैं, अगर मेरे यहाँ पचास बच्चे पढ़ते हैं तो पचासों बच्चों को रोल नंबर एक होना चाहिए ना, कि नहीं होना चाहिए? हम कोई ज्ञान दे रहे हैं तो क्या हम आपको अलग और दूसरे को अलग दे रहे हैं क्या? कि हम एक ही ज्ञान सबको दे रहे हैं? तो एक बच्चा क्लास में रोल नंबर एक लाता है और दूसरा बच्चा क्लास में रोल नंबर पचास लाता है, अगर क्लास में पचास बच्चे हैं तो। ऐसा क्यों होता है? अगर सारी खूबियां मेरे में ही होती, सारी काबिलियत मेरे में ही होती, तो सब बच्चा को क्लास में रोल नंबर वन आना चाहिए था। कोई कोचिंग वाला को उदाहरण देते हैं, एक कोचिंग है जो आईआईटी का तैयारी करवाता है, एक कोचिंग है जो नीट का तैयारी करवाता है। वो बोलता है कि मेरे कोचिंग से पचास बच्चे आईआईटी में निकले, तीस बच्चे नीट में निकले। चलो मान लिया तीस बच्चे निकले, पचास बच्चे आईआईटी में निकले। एक छोटा सा क्वेश्चन है, उसके कोचिंग में कम से कम आठ हज़ार बच्चे पढ़ते होंगे। आठ हज़ार बच्चों में सिर्फ पचास बच्चा, सौ बच्चा, क्यों? बाकी सात हज़ार नौ सौ बच्चा क्या कर रहा था वहां पे? अगर आप सबसे अच्छे कोचिंग वाले हैं तो आपके यहां से कम से कम आठ हज़ार बच्चे पढ़ रहे हों तो सबका भविष्य होना चाहिए ना भैया। तो बाकी का भविष्य क्या है? अंधकार में है। आप उससे सिर्फ पैसा लेने के लिए बैठे हैं, आप सबसे सिर्फ पैसा ले रहे हैं। मेरा उद्देश्य किसी को ठेस पहुंचाना नहीं दोस्त, मेरा उद्देश्य सिर्फ यह है कि आपको बताना है कि पूरी काबिलियत आप में है, आप में बहुत है दम। सिर्फ गुरु का काम क्या है पता है आपको? गुरु का काम है आपको रास्ता दिखाना, आपको बता देना।
सारा काम तो आप खुद करते हैं, सारी क्षमता तो आपके अंदर में है। कुछ एग्जाम्पल आपको देते हैं, बहुत लाजवाब एग्जाम्पल है। बजरंग बली को उड़ना आता था, इसलिए उनको पवन पुत्र बोला जाता था ना। लेकिन जब तक जामवंत जी नहीं बोलते कि बेटा तू उड़ सकता है, तब तक बजरंग बली उड़ नहीं पाते। तो गुरु का काम जामवंत जैसा है, और आप तो हनुमान जी हैं ही हैं। आप सबको हनुमान जी बनना चाहिए, क्योंकि आपके अंदर में बहुत काबिलियत है, आप कुछ भी कर सकते हैं। आप यूट्यूब पे जाकर सर्च कर सकते हैं, छोटे-छोटे इतने सारे बच्चे हैं जो गूगल बॉय, गूगल गर्ल सब बन गए हैं। ये क्या है, सोच के देखिए तो क्या है। सब में अगर काबिलियत नहीं होती, सब लोग बोलता कि गुरु है, गुरु कर दिया है, तो छोटे-छोटे बच्चों का गुरु कौन है भैया? छोटे-छोटे बच्चे हैं, 8 साल का बच्चा है, 10 साल का बच्चा है, 12 साल का बच्चा है, अगर वो सबको ही उसको ट्रेंड कर देता है तो को-, क्या उसके गुरु सारे बच्चों को ट्रेंड क्यों नहीं कर दिए 8 साल के बच्चे को, 10 साल के बच्चे को? हम गुरु के जो उनका पद है, उनकी प्रतिष्ठा है, उस पर कोई हम प्रश्न चिन्ह नहीं लगा रहे हैं। हम गुरु के बारे में चर्चा ही नहीं कर रहे हैं दोस्त, हम सिर्फ इतना बता रहे हैं गुरु सबको बराबर ज्ञान देते हैं। गुरु अपने तरफ से कोई गलत काम नहीं करते, पूरा ईमानदारी से सारे बच्चों को एक ही ज्ञान देते हैं। और हम सिर्फ ये बोलना चाहते हैं कि लोग उसका क्रेडिट ना लें, क्रेडिट बच्चे को जाता है, क्योंकि बच्चा मेहनत करता है, पूरा का पूरा मेहनत बच्चे का होता है, गुरु का नहीं। गुरु तो रास्ता दिखा देते हैं, गुरु बता देते हैं। वैसे ही जैसे गुरु गोविंद दो खड़े काको लागो पाए, है ना, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। गुरु का तो सबसे बड़ा पद है दोस्त, इसलिए क्योंकि गुरु ही तो है जो भगवान में और दूसरे लोगों में अंतर समझा दिए। इसलिए गुरु के पद पे कोई प्रश्न चिन्ह नहीं है। मेरा सिर्फ इतना कहना है कि बच्चे में बहुत काबिलियत होती है, बच्चा बहुत कुछ कर सकता है। जैसे एक छोटा सा उदाहरण आपको और दें, गुरु का काम, जैसे एक फिल्म हम लोग देखते हैं ना, डायरेक्टर का, गुरु क्या है? एक डायरेक्टर है, और बच्चा क्या है? एक एक्टर है। फिल्म चलती है ना तो डायरेक्टर से ज्यादा सबको हीरो और हीरोइन को याद रखता है, क्योंकि गुरु जैसा बोलता है, डायरेक्टर जैसा बोलता है, एक्टर या स्टूडेंट वैसा ही करता है और अंत में सफल हो जाता है वो। गुरु का अपना एक अहमियत है, एक अपना स्थान है, बट बच्चे के स्थान को आप नकार नहीं सकते। गुरु अगर 20 है तो बच्चा 99.99 से कम नहीं है। गुरु अगर भगवान है तो बच्चा भक्त है, भक्त के बगैर गुरु की कोई अहमियत नहीं। अगर बच्चा नहीं आएगा तो बोलिए टीचर किसको पढ़ाएंगे, बेंच कुर्सी को?
फोटोट्रॉपिज्म। एक छोटा सा उदाहरण आपको और देते हैं। एक सूरज और एक पौधे में कैसा रिश्ता है? सूरज और पौधे में कैसा रिश्ता है? सूरज अगर गुरु है, पौधा उसका शिष्य है। हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं, आप समझने की कोशिश कीजिए। जैसे हम लोग क्या बोलते हैं कि हम लोग को गुरु के पैर पकड़ के ज्ञान लेना चाहिए। बिल्कुल सही बात है भैया। तो आप ये नहीं बोल सकते हैं गुरु अगर हम लोग पैर पकड़ रहे हैं तो कोई गलत काम कर रहे हैं। ये बहुत अच्छा काम करते हैं। नेचर ही हमको सिखाती है। अगर हमको किसी से कुछ चाहिए तो हमके, हमको उसके तरफ जाना पड़ेगा। ये नेचर सिखाती है। अभी आपको एग्जाम्पल देते हैं। सन, सूरज जब उगता है तो सारा पौधा सूरज की ओर ही जाता है। सूरज मतलब उसको धूप चाहिए ना भोजन बनाने के लिए, ऑटोट्रॉप्स है ना, वो अपना भोजन बनाने के लिए सन की तरफ जाता है। इसी को हम लोग फोटोट्रॉपिज्म बोलते हैं। सारे पौधे उसकी तरफ जाएंगे, सारे पौधे चले जाएंगे। क्यों? पौधा का ग्रोथ ही होगा सन की तरफ। जैसे हम लोग गुरु का पैर छूते हैं, वैसे ही एक पौधा जब तक उसको सन नहीं मिलेगा अपना भोजन नहीं बना सकता है। लेकिन पूरा का पूरा क्रेडिट कहाँ जाता है? पौधे के पास जाता है। क्यों जाता है पौधे के पास? क्योंकि पौधा ही वो चीज है जो हमको सब कुछ देता है, सब कुछ देता है। भोजन भी हमको वही देता है, जानवरों के लिए चारा भी वही देता है, घर में खाना बनाने के लिए लकड़ियों का जो फ्यूल है वो भी वही देता है, ऑक्सीजन भी वही देता है, सब कुछ वही करता है। आप किसी का भी उदाहरण ले लीजिए, राजेंद्र प्रसाद हो, लाल बहादुर शास्त्री जी हों, गांधी जी हों, जितने भी आइंस्टाइन साहब हों, चाहे थॉमस अल्वा एडिसन साहब हों, चाहे हॉकिंग साहब हों, कोई भी साहब हों, आप सबका एग्जाम्पल लीजिए। ये लोग सब स्टूडेंट रहे होंगे ना कभी ना कभी किसी ना किसी के। नाम किसका होता है भैया? सब स्टूडेंट के नाम से ही जाने जाते हैं। आप एक चीज़ बताइए, हम प्रश्न नहीं लगा रहे हैं द्रोणाचार्य जी पे, बट एक सवाल का उत्तर दीजिए। द्रोणाचार्य जी बहुत बड़े, बहुत बेहतरीन, बहुत ही ज्ञानी गुरु थे। उनका सिर्फ एकमात्र शिष्य अर्जुन ही क्यों बना धनुर्धर, विश्व का सबसे बड़ा धनुर्धर क्यों बना? बनना तो सबको चाहिए था, सिखा तो वो सबको रहे थे और एक ही चीज सिखा रहे थे सबको। कहने का मतलब यह है दोस्त कि हम लोगों को यह समझना होगा, और सारे आज जो सिखा रहे हैं सब लोग अपना क्रेडिट लेने के लिए जो आगे आ जाते हैं। कोई एक बच्चा नीट निकालता है, दस कोचिंग वाले पहुंच जाते हैं कि भैया तुम बोल दो कि मेरे यहाँ से पढ़े, मेरे यहाँ से पढ़े, मेरे यहाँ से पढ़े। एक बच्चा आईआईटी निकालता है, दस कोचिंग वाले पहुंच जाते हैं कि भैया तू बोल मेरे यहाँ से पढ़ा है, मेरे यहाँ से पढ़ा है, मेरे यहाँ से पढ़ा है। एक बच्चा आईएएस निकालता है, दस कोचिंग वाले पहुंच जाते हैं, भैया तू बोल दे मेरे यहाँ से पढ़ा है, मेरे यहाँ से पढ़ा है। ये सब सिस्टम नहीं चलेगा दोस्त। बच्चे की काबिलियत आपको समझना पड़ेगा और आपको उसके एवज में बच्चों को कुछ ना कुछ अच्छा मिलना चाहिए, उसको उसकी क्रेडिबिलिटी मिलनी चाहिए। आप बहुत अच्छे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। बच्चे में बहुत दम है, बच्चा बहुत कुछ कर सकता है। बच्चा उसी बीज की तरह है दोस्त। बीज को लगाने वाला कौन है? तो गुरु। लेकिन बच्चा जब धरती चीर के निकलता है, उसका जब अंकुरन होता है, तो पूरी क्षमता उसकी लगती है, रोपने वाले की कोई क्षमता नहीं होती। वो बच्चा ही है जो धरती चीर के बाहर निकलता है। मेरा कहने का मतलब सिर्फ इतना है, आपको हनुमान बनना चाहिए और हम लोग को जामवंत, ताकि हम आपको हर जगह ये बता सकें कि आपके अंदर कितनी काबिलियत है, आपके अंदर कितना पोटेंशियल है। आप कुछ भी कर सकते हैं, sky is the limit for you. दोस्तों, आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन बच्चे में जितनी काबिलियत है दोस्त, कोई भी क्रेडिट लेने के लिए सिर्फ सामने ना आए। अगर बच्चे में काबिलियत नहीं है, अगर आप अपने आप को अच्छा गुरु बोलते हैं तो सबको अच्छा बना के दिखाइए। कोई बोलता है कि हमारे यहाँ एक हज़ार बच्चा है, कोई बोलता है हमारे यहाँ पाँच हज़ार बच्चा है, कोई बोलता है हमारे यहाँ दस हज़ार बच्चा है। अरे भैया, दस हज़ार बच्चा है, बहुत अच्छी बात है, सबको तो निकालिए। बच्चे आपके यहाँ बहुत आस से आते हैं। आप बोलते हैं कि हम बहुत अच्छे गुरु हैं, बहुत अच्छे टीचर हैं, बहुत फेमस टीचर हैं, हमारे यहाँ आठ हज़ार बच्चे, हमारे यहाँ दस हज़ार बच्चे हैं। तो आप अपना पल्ला झाड़ने के लिए क्या बोल देते हैं पता है? अरे वो बचवा मेहनत करता है तो आगे निकल गया, वो तो गधा है एकदम। तो भैया जब आप ही बोल रहे हैं कि वो गधा है, तो अपनी काबिलियत और अपना क्रेडिट तो मत लीजिए, क्रेडिट दीजिए ना उस बच्चे को, क्योंकि वो मेहनत किया, वो आईएएस बना, मेहनत किया, डॉक्टर बना, मेहनत किया, इंजीनियर बना। अगर मेहनत नहीं करता तो इंजीनियर बन जाता क्या? डॉक्टर बन जाता, आईएएस बन जाता? रात रात भर कौन पढ़ता है? बच्चा पढ़ता है। सुबह से लेकर शाम तक कौन पढ़ता है? बच्चा पढ़ता है। बच्चा दिन को दिन नहीं, रात को रात नहीं समझता है, कहीं पार्टी फंक्शन में नहीं जाता है, मेहनत करके कहीं पहुंचता है। क्रेडिट लेने के लिए हम लोग पहुंच जाते हैं। देखिए, बुराई नहीं है, लेकिन बच्चे की अहमियत को हम लोग नकार नहीं सकते। बच्चे में बहुत दम है, बच्चा बहुत आगे ग्रो करता है, बच्चा बहुत मेहनत करता है, तो उसकी मेहनत को आप प्रश्न चिन्ह नहीं लगा सकते। एक छोटा सा चीज बोलेंगे, गुरु गुड़ ही रह जाता है और चेला चीनी बन जाता है। और हम लोग जानते हैं चीनी की अहमियत और गुड़ की अहमियत को। गुड़ छोटे जगह पर रह जाता है, चीनी पूरा ब्रॉड स्केल पे चला जाता है। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।